नमस्कार, आज की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। चलिए फटाफट नजर डाल लेते हैं आज की हेडलाइंस पर। आरओ एआरओ परीक्षा रद्द करने की मांग पर अड़े प्रतियोगी छात्र, प्रयागराज में लोक सेवा आयोग के दफ्तर को घेरा, पुलिस ने छात्रों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा, किया गिरफ्तार। लखनऊ के अकबरनगर में लोगों के घरों पर चला बुलडोजर, हजारों घरों और दुकानों पर बड़ी संकट, कोर्ट ने रद्द की जनता की अपील। जनविश्वास यात्रा लेकर समस्तीपुर पहुंचे तेजस्वी यादव, स्वागत के लिए आधी रात को सड़कों पर रहे लोग। तेजस्वी बोले, नीतीश कुमार के पास ना कोई विजन है ना रीजन। आरएलडी और बीजेपी का गठबंधन पड़ा खटाई में, जयंत चौधरी बोले अलायंस की औपचारिक घोषणा अभी नहीं, अधर में लटकी है सीट शेयरिंग। किसानों के समर्थन में राकेश टिकैत ने निकाली ट्रैक्टर मार्च, राकेश ने कहा सरकार के दिमाग में किसान शब्द न निकल जाए इसलिए ये मार्च जरूरी। हरियाणा विधानसभा में भी गूंजा नफे सिंह राठी हत्याकांड का मुद्दा, कांग्रेस लाई काम रोको प्रस्ताव, साथ ही इनेलो हत्या पर सीबीआई की जांच की मांग। दोस्तों चलिए अब इन तमाम खबरों को विस्तार से समझ लेते हैं। यूपी की राजधानी लखनऊ में कुकरैल नदी के किनारे अकबरनगर में आज बुलडोजर से लोगों के घरों को तोड़ दिया गया। इस बीच कई स्थानीय लोग कोर्ट में मामला लंबित होने की बात करते हुए कार्रवाई को गलत बता रहे थे, पर उनकी कोई सुनवाई को तैयार ही नहीं था।
शनिवार को इस मामले में एक हाई लेवल मीटिंग हुई थी, जिसके बाद फैसला लिया गया कि सभी अवैध मकानों को तोड़ने के आदेश दिए गए। पर यहाँ पर सवाल यह है कि जिन क्षेत्र में सरकारी स्कूल, कॉलेज, अस्पताल हो और सरकार ने खुद वहाँ की सड़कों को बनवाया हो, वो अचानक अवैध कैसे हो गए? आपको बता दें कि अकबर नगर एक और अकबर नगर दो में कुल एक हज़ार अड़सठ मकान हैं और एक सौ एक दुकानें और शोरूम हैं, जिन्हें तोड़े जाने की एलडीए ने तैयारी की है। आरोप है कि अकबर नगर प्रथम और अकबर नगर द्वितीय के करीब 1200 लोगों ने कुकरैल नदी की जमीन पर कब्जा करके मकान और दुकान और शोरूम खड़े किए हैं। एलडीए ने करीब चार महीने पहले इसका ध्वस्तीकरण आदेश दिया था। इसके खिलाफ करीब सवा सौ लोगों ने कमिश्नर कोर्ट में अपील की थी। कुछ लोगों ने हाई कोर्ट में भी केस दायर किया था, पर कमिश्नर ने सभी की अपील को ये कहते हुए रद्द कर दिया कि इनके पास कोई भी जमीन के मालिकाना हक का पेपर नहीं है।
आज भी लगभग पांच घर गिरा दिए गए, कुछ झुग्गियां गिराई दी गई।
बिहार में एक नई राजनीति का आगाज होने वाला है। तेजस्वी अपनी जन विश्वास यात्रा से पूरे बिहार वासियों का दिल जीतने में लगे हुए हैं। इसी क्रम में वो बिहार के समस्तीपुर जिले में पहुंचे और आधी रात को भी लाखों की तादाद में खड़ी भीड़ उनका इंतजार करती रही, जिसके बाद तेजस्वी ने कहा कि आप आरजेडी को एक मौका दीजिए, नीतीश जी पुराने ख्यालात के हैं, उनका आप कोई विजन नहीं है, बस इधर उधर करना ही उनका काम रह गया है।
तेजस्वी यादव ने बिहार के उप मुख्यमंत्री रहते हुए सरकारी नौकरियां देने का वादा पूरा किया। इसी बात को जनता के बीच रखते हुए उन्होंने ये कहा है कि सोचिए, अगर हम उप मुख्यमंत्री रहते हुए पाँच लाख नौकरियां दे सकते हैं, 460 खिलाड़ियों को नौकरी दी, तो अगर जनता का समर्थन मिल जाए तो बिहार के विकास में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। वहीं लोकसभा चुनाव में बिहार को भेदने के लिए पीएम मोदी एक रैली पर आने वाले हैं, जिसको लेकर भी तेजस्वी ने बिहार वासियों से सतर्क रहने के लिए कहा है। तेजस्वी ने कहा, सावधान रहिए, पीएम आ रहे हैं, फिर नया जुमला गढ़ेंगे, धर्म के नाम पर लड़ाएंगे, मगर लड़िएगा नहीं, मैं आपका भाई हूं, बस एक मौका दीजिए, बिहार का भविष्य संवार दूंगा।
बीजेपी ने इंडिया गठबंधन को तोड़ने की खूब हवा बनाई। बिहार में नीतीश को तोड़कर सरकार बनाई तो वहीं uttar pradesh में आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी के भाजपा के पाले में जाने की खबर भी आई। लेकिन अब जयंत चौधरी ने खुद बोल दिया है कि अब तक उन्होंने कोई भी ऑफिशियल बयान नहीं दिया है, अब तक कोई घोषणा नहीं हुई है। यानी आरएलडी और बीजेपी के बीच सीटों के बंटवारे को लेकर पेच अब तक फंसा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ वो राहुल गांधी की न्याय यात्रा के लिए उन्हें बधाई भी दे रहे हैं, उन्हें शुभकामनाएं दे रहे हैं।
आरजेडी के अध्यक्ष जयंत चौधरी ने खुद कहा है कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में उनकी पार्टी के शामिल होने से जुड़ी अभी तक औपचारिक घोषणा नहीं हुई है, इसलिए अभी सीटों के बंटवारे पर भी कुछ तय नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि वो घोषणा जल्द ही होगी और तभी सीटों का निर्णय हो पाएगा। हालांकि जयंत के भाजपा से गठबंधन की अटकलें लंबे समय से लगाई जा रही थी। जब जयंत चौधरी के दादा चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने की बात कही गई थी, तब से जयंत भाजपा की खूब तारीफ कर रहे थे और जब उनसे पूछा गया था कि क्या वो भाजपा के साथ जाएंगे तो उन्होंने ये कहते हुए हामी भर दी थी कि अब मैं किस मुंह से इनकार करूं।
आप भाजपा के साथ हाथ मिला रहे हैं।
देखिए कोई कसर रहती है, आज मैं किस मुंह से इनकार करूं।
किसानों के समर्थन में और सरकार से किसानों की बात को मनवाने के लिए uttar pradesh समेत कई प्रदेशों के हाईवे पर बीकेयू कार्यकर्ता और राकेश टिकैत ट्रैक्टरों के साथ मार्च पर उतर आ गए थे। ट्रैक्टर की लंबी लाइनों के साथ राकेश टिकैत सरकार का विरोध प्रदर्शन करने के लिए उतर गए हैं।
आपको बता दें, uttar pradesh के गौतम बुद्ध नगर में संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर किसान ट्रैक्टरों के साथ नोएडा और ग्रेटर नोएडा के हाईवे पर उतर गए हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये किसान कैसे ट्रैक्टर निकालकर सरकार के खिलाफ विरोध कर रहे हैं। ये किसान ट्रैक्टर मार्च भारतीय किसान यूनियन टिकैत गुट ने रबूपुरा के मेहंदपुर से फलैंदा कट तक यमुना एक्सप्रेसवे के नीचे से निकाला है। इस प्रदर्शन को लेकर राकेश टिकैत ने कहा है कि सरकार के दिमाग से किसान शब्द ना निकल जाए, इसलिए ये मार्च कर रहे हैं।
सरकार भाई हमारी बात मान ले, ये ट्रैक्टर अगर हाईवे पे आ गया तो ट्रैक्टर टेंट भी गाड़ सके हाईवे पे। डिमांड हमारी सारी वही है, एमएसपी गारंटी कानून, फसलों के दाम है, स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट है।
नफे सिंह राठी हत्याकांड पर हरियाणा विधानसभा में जमकर हंगामा हुआ। कांग्रेस हत्या के विरोध में बीजेपी सरकार के खिलाफ काम रोको प्रस्ताव लेकर आई। साथ ही कांग्रेस इनेलो ने हत्या की सीबीआई जांच की मांग भी की।
हरियाणा इनेलो प्रमुख नफे सिंह राठी की हत्या के मामले में खट्टर सरकार लगातार विपक्ष के निशाने पर है। आज हरियाणा विधानसभा के बजट सत्र के पांचवें दिन नफे सिंह राठी हत्याकांड को लेकर जोरदार हंगामा देखने को मिला। नफे सिंह हत्याकांड को लेकर कांग्रेस ने हत्या के विरोध में काम रोको प्रस्ताव लाने का ऐलान किया। वहीं हत्या की जांच हाईकोर्ट के सिटिंग जज और सीबीआई से कराने की मांग की। इसके साथ ही राठी के हत्यारों की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग भी की गई। कांग्रेस नेता अड्डा ने कहा कि हरियाणा में ये पहला राजनीतिक मर्डर है, किसी राजनेता की हत्या एक जघन्य अपराध है।
आज के लिए इन बड़ी खबरों में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे ऐसी ही तमाम और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए अलविदा।